नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे FUTURE RETAIL के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, क्या लेटेस्ट न्यूज़ आ रही है गाइस मार्केट में futuregroup से रिलेटेड और FUTURE RETAIL शेयर से रिलेटेड, सारा जो है हम आपके लिए गाइस क्लियर कर देंगे। तो गाइस वीडियो के एंड तक जरूर बने रहेगा। और मार्केट में जो अफवाह फैल रही है कि ये शेयर आपको ten x twenty x return बना के देगा, उसमें कितनी सच्चाई है। तो गाइस सबसे पहले जो है कंपनी के फंडामेंटल डिस्कस कर ले तो कंपनी का स्टॉक एक तो ओवरबॉट जोन में और एएसएम की रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारे के सारे नेगेटिव में गाइस कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर भी नेगेटिव में है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गाइस कंपनी का स्टॉक जो अपने 50 डे डेमा और 200 डे डेमा की जो मूविंग एवरेज है उसके नीचे जो है ट्रेड करे, जिससे हमें साफ पता लग रहा है गाइस कि कंपनी का स्टॉक में एक बहुत स्ट्रॉन्ग जो है बियर ग्रिप है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है बियर ट्रेंड चला हुआ है गाइस। और कंपनी के स्टॉक में हमें काफ़ी ज़्यादा जो है पेन देखने को मिला। और हमने आपको कहा था गाइस जब इसका प्राइस तकरीबन 50-40 के आसपास था कि आप जो है इस शेयर से निकल जाइए, क्योंकि इस शेयर में जो है आपको काफ़ी ब्लीड, ब्लीडिंग आउट देखने को मिलेगी और काफ़ी ज़्यादा जो है आपको इसमें पेन झेलने को मिलेगा। क्योंकि एक तो गाइस प्रमोटर जो थे अपनी होल्डिंग्स को बेचे जा रहे थे, कंपनी की सीजीआर ग्रोथ रेट नेगेटिव में थी गाइस, कंपनी हर क्वार्टर में पुअर सेल्स ग्रोथ जो है रजिस्टर करी थी और ऊपर से कंपनी की जो लाइबिलिटीज़ है बढ़ती जा रही थी और जो है एसेट्स कम होते जा रहे थे और डेप्ट भी कंपनी में काफ़ी जो है बढ़ रहा था। और उसके बाद जो है अमेज़ॉन के साथ इनकी एक डील होनी थी, उसमें भी जो है इनका एक जो है पंगा पड़ गया, जिसमें अमेज़ॉन ने कहा था कि FUTURE RETAIL के और futuregroup के जो भी प्रमोटर्स है वो अपने अकाउंटिंग में जो है झोलझाल करें, जिसकी वजह से इनका सुप्रीम कोर्ट में केस भी चला और उसकी वजह से जो है रिलायंस के साथ इनकी जो है डील भी कैंसिल हुई, जिसके बाद जो है एक तरफा जो है शेयर टूटा, क्योंकि उसके बाद सारी जो उम्मीद की किरणें थी गाइस वो ख़त्म हो चुकी है। और उनके इनके जो फाउंडिंग मेंबर है गाइस, एमडी है जो इनके, उन्होंने भी जो है अब रिज़ाइन दे दिया। तो इससे साफ पता लगता है कि इस कंपनी के स्टॉक में अब कुछ नहीं बचा है गाइस, सारी उम्मीद की किरण जो है ख़त्म हो चुकी है। तो मैं आपको यही राय दूंगा, अगर आप लोग इस शेयर में इन्वेस्टेड हैं और आप लोग इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो गलती से भी जो है स्टॉक में इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। आप लोग जो है इस शेयर में ट्रैप हो जाएंगे और आप लोगों को जो है कोई भी रिटर्न आने वाले टाइम में देखने को नहीं मिलेगा। आप लोग जो है इसी रेंज में शेयर में फंसे रह जाएंगे तीन रुपये के, और यहाँ से जो है करेक्ट होने के चांसेस इसके और ज़्यादा है गाइस। 90% चांसेस है कि यहाँ से आपको फिर से एक रुपये के लेवल जो है देखने को मिल सकते हैं। गाइस कंपनी का नेट मार्जिन, ग्रॉस मार्जिन सब कुछ नेगेटिव में है गाइस, एबिटा नेगेटिव में गाइस, आरएसआई इंडिकेटर एक स्ट्रॉन्ग बेरिश ट्रेंड हमें शो कर रहे हैं। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा, इस शेयर में जो है पोजीशंस मत बनाइए, और अगर आप इस शेयर में ट्रैप्ड है तो जैसे ही आपको मौका मिले तो अपनी पोजीशंस को बेच के टाइम रहते रहते इस शेयर से निकल जाइए गाइस। तो thank you.